Hello friends, welcome to my channel trade with pride. आज हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीक मार्केट कैसा मूव कर सकता है और मंडे को भी देखेंगे मंडे को कैसा कर सकता है और मिड कैप निफ्टी का भी हम लोग देखेंगे एक बार कि मंडे को एक्सपायरी में क्या कैसा मूव कर सकता है। सबसे पहले bank nifty देखते हैं नेक्स्ट वीक कैसा दिख रहा है और पहले वीकली टाइम फ्रेम का देख लेते हैं एक बार वीकली कैंडल कैसा दिख रहा है। देखो पाँच वीक से रेड कैंडल बना रहा है कंटिन्यू, ठीक है, लेकिन वो वाला बात नहीं है। एक अगर ऐसा कैंडल बनाता, मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट करता, मैं आपको बताया था कि या तो इस तरह का कैंडल बनेगा या फिर इस तरह का कैंडल बनेगा, ठीक है, लेकिन नहीं बना इस तरह का। इस तरह का ऑलमोस्ट बनने की कोशिश कर रहा था लेकिन इस तरह का नहीं बना, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हम लोग का कैंडल इस तरह का बन गया, लेकिन अभी नेक्स्ट वीक जो मुझे दिख रहा है, नेक्स्ट वीक कुछ आ, क्योंकि अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर मार्केट पाँच वीक से लास्ट फाइव वीक से मार्केट सेलिंग प्रेशर दिखा रहा है, लेकिन उतना सेलिंग नहीं आ पाया। तो अभी नेक्स्ट वीक क्या हो सकता है? नेक्स्ट वीक एक चांसेस है लाइक थोड़ा सा कि पूरा इस तरह का ही कैंडल बनाए और इस तरह का नहीं, थोड़ा सा एक्चुअली इस तरह का कैंडल बनाए, मतलब थोड़ा बुलिश हो, बस एक थोड़ा सा नीचे हल्का सा एक वीक हो और ऊपर मतलब अच्छा सा बुलिश कैंडल एक बने, ऐसा मुझे लग रहा है। क्योंकि इतना अगर पाँच वीक में अगर एक भी बड़ा कैंडल नहीं बना तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि नेक्स्ट वीक और एक कैंडल यहाँ पर बन सकता है। नहीं तो मैं क्या सोचता, अगर बड़ा कैंडल बनता तो एक हॉल्ट टाइप का कैंडल बनता, लेकिन अभी हॉल्ट मुझे नहीं दिख रहा है, बड़ा सा कैंडल बन सकता है। तो सबसे बेस्ट क्या होगा? बेस्ट देखो, बेस्ट सिनेरियो कैसा होगा? बेस्ट सिनेरियो Monday को थोड़ा सा गैप डाउन होता है, ठीक है। मंडे को अगर थोड़ा सा गैप डाउन होता है और उस गैप डाउन के बाद अगर थोड़ा सा और मतलब गिर के देन वहाँ से जो शॉर्ट स्क्वीज होगा ना, वो वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और वो मूव थोड़ा सा लाइक बहुत बड़ा मूव आ सकता है। बड़ा मूव इन द सेंस कि आपका कि एक वीक में हो सकता है ये सब लेवल भी टच कर जाए, मतलब यहाँ से मान लो मार्केट गैप डाउन हुआ, देन ऐसे करके देन यहाँ तक, मतलब इतना बड़ा सा कैंडल बना पाए, मतलब ऐसा टाइप का कैंडल एक बन जाए, ऐसा पॉसिबल है। देखो मेरे पास ऑलरेडी शॉर्ट पोजीशन है, if I tell you that मेरे पास शॉर्ट पोजीशन है, लेकिन मैं अगर नेक्स्ट वीक में बुलिश के लिए ही देखूंगा, मोस्टली bank nifty में तो मैं बुलिश के लिए ही देखूंगा, और हो सकता है bank nifty ज़्यादा आउट परफॉर्म करे निफ्टी को, तो मैं bank nifty को थोड़ा सा मैं बुलिश के लिए ट्राई करूंगा। अगर स्टॉप लॉस होता है तो होता है, देन मैं उसको रिवर्स भी कर सकता हूँ, मैं उसके बाद में बेरिश बन सकता हूँ। लेकिन मैं अभी के लिए जो मुझे दिख रहा है वीकली टाइम फ्रेम में, वो मुझे बुलिश ही दिख रहा है कि बुलिश बन सकता है नेक्स्ट वीक, तो हम लोग वो देखेंगे एक बार, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अभी डेली टाइम फ्रेम में देखते हैं। डेली में देखो एक रेंज है, कुछ खास नहीं है, रेंज जिस साइड ब्रेक करेगा उस साइड मूव आएगा, ऐसा दिख रहा है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच दिन से वो रेंज में ही है, तो ऐसा लग रहा है कि अपर साइड रेंज ब्रेक करने के लिए मार्केट थोड़ा सा ट्राई कर रहा है, तो अपर साइड हो सकता है ब्रेक कर जाए, ऐसा एक दिख रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा शॉर्टर टाइम में तो हम लोग एंट्री एग्जिट नेक्स्ट वीक कैसे कर सकते हैं। देखो यहाँ पर एक चीज़ देखो, नेक्स्ट वीक क्या है, देखो एक पैटर्न बना रहा है, ठीक है, ये वाला है और नीचे इस तरफ से ये वाला है, तो ऐसा ऐसा एक चांसेस है अगर गैप डाउन देखिए इसको ब्रेक करेगा देन बहुत लोग यहाँ पर शॉर्ट के लिए ट्राई करेंगे कि हाँ मार्केट शॉर्ट हो गया। देन यहाँ से जो ये अगर मैं इसका बात कर रहा था, क्योंकि देखो मार्केट में अगर प्लेन मूव आ गया ना तो प्लेन मूव में ना कोई मतलब इतना बड़ा मूव नहीं आता। जब मार्केट एक ट्रैप करता है लोगों को तभी बड़ा मूव आता है। तो ट्रैप कैसा होगा, लोगों को लगेगा ये वाला ब्रेक हो गया देन बेरिश हो जाएगा, देन यहाँ से अगर कोई ट्रैप वाला सीन आ गया देन वो ज़्यादा बुलिश लग रहा है। और ये बात देखो ऊपर की तरफ बार बार ये टेस्ट कर रहा है, बार बार टेस्ट किया, तीन बार टेस्ट हो गया, तो अभी हो सकता है चांसेस है कि यहाँ पर मंडे के दिन ब्रेकआउट आ जाए, ऐसा हो सकता है। या फिर जो मैं जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर ये थोड़ा नीचे आके देन मंडे के दिन यहाँ तक पहुँचे, देन ट्यूसडे को ऑनवर्ड्स ही ज़्यादा ब्रेकआउट दे एंड ऊपर चला जाए, ऐसा हो चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो अभी बेरिश देखो, अभी हम लोग तो बुलिश बुलिश बोल रहे हैं, अभी बेरिश कहाँ होना है, मतलब अगर मान लो सब कुछ ठीक है गड़बड़ हो गया, बेरिश होना है, ठीक है, पांच रेड कैंडल बना दिया, छठा भी बना सकता है, क्या दिक्कत है उसमें, है ना। तो कहाँ हम लोग को देखना है, देखो एकदम जो लेवल है ये वाला जोन, ये इसको क्रॉस करके फिफ्टी थाउजेंड पकड़ लो या फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड, ये वाला जोन अगर क्रॉस करता है, इस जोन का क्रॉस फिफ्टी थाउजेंड राउंड फिगर पकड़ लो, फिफ्टी थाउजेंड अगर क्रॉस करता है नीचे की तरफ, तब आप बेरिश का सोच सकते हो, ठीक है। ये तो ये अगर तोड़ा तो ये सब और रेस्पेक्ट नहीं करेगा मार्केट, और ये हो सकता है ये थोड़ा सा और डीप आके देन उसके बाद देखेगा मार्केट। और अगर इसको तोड़ा, ये सब तोड़ा, देन वो नीचे आएगा ना, तो आप उसको ट्रेल भी कर सकते हो, क्योंकि हो सकता है उसके नेक्स्ट वीक मार्केट थोड़ा सा साइडवेज जाए, देन एक हॉल्ट कैंडल बना, देन नेक्स्ट वीक फिर से और एक सेलिंग आए, मतलब हम लोग को लास्ट वीक अगस्त के लास्ट वीक ज़्यादा सेलिंग देखने को मिले, ऐसा हो सकता है। तो हम लोग को देखना है कि ये वाला ट्रेंड लाइन जो ये कैसे ब्रेक कर रहा है, अगर नीचे ट्रैप करके ब्रेक कर रहा है देन हम लोग को पता चल जाएगा, देन हम लोग उस हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। मंडे के लिए भी सिंपल है, मंडे को ज़्यादा कुछ नहीं, मंडे को देखो अगर देखो ये रेंज बनाया हुआ है, ठीक है, ये रेंज बनाया हुआ, ऊपर का रेंज तोड़ेगा देन आप अच्छे से ट्रेड कर, मान लो फ्लैट ओपनिंग हुआ देन ऊपर का रेंज तोड़ रहा है, देन आप इसको अच्छे से ट्रेड कर सकते हो, मतलब थोड़ा बड़ा टारगेट या फिर ट्रेल कर सकते हो। नीचे का तोड़ने से पहले फर्स्ट टारगेट यहाँ तक रखना, जो गैप है गैप तक रखना, उसके बाद आप देखना कि क्या करना है नहीं करना है, कि ये टारगेट रख के बुक करके वो बैठे रहो, बाद में देखो चिल मारो कि कहाँ मार्केट जा रहा है, उसके बाद आप इसको ट्रेड कर सकते हो। बहुत बड़ा गैप डाउन दिया तो आपका ये मूव चला गया, तब वो वेट एंड वॉच सिचुएशन में आ जाओगे। बहुत बड़ा गैप अप हुआ, बहुत बड़ा गैप अप हुआ, मान लो बहुत बड़ा गैप अप होने के बाद आप क्या कर सकते हो, इसको देख सकते हो कि देखो अगर मार्केट इसको टेस्ट करके फिर से यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है कि अगर यहाँ सपोर्ट लेके जा रहा है देन आप यहाँ पर बाय कर सकते हो बीच में ही, क्योंकि आप देखो बहुत बड़ा गैप अप हो गया तो आपका हाथ से छूट जाएगा ना, तो फिर आप थोड़ा बीच में एक बार ट्राई करें बाय कर सकते हो, थोड़ा स्टॉप लॉस लगा के, देन इसको जब ब्रेक करोगे देन आप क्वान्टिटी फिर से ऐड कर सकते हो। तो मैं जनरली ऐसे प्लान करता हूँ, तो इसे आप देख सकते हो गैप डाउन गैप अप और फ्लैट में क्या कैसा कर सकते हो, ठीक है। तो ये बैंक निफ्टी हो गया, तो हम लोग थोड़ा सा निफ्टी देखते हैं। निफ्टी थोड़ा सा देख लेते हैं, पहले वीकली टाइम फ्रेम देख लेते हैं निफ्टी का। वीकली टाइम फ्रेम निफ्टी का ज़्यादा कुछ देखो, ये तो ऑलरेडी अच्छा खासा बुलिश दिख रहा है अभी वीकली में भी, और लग रहा है कि मुझे कि ये वाला जो जोन है ना, ये लाइक 24,800 900 भी एक बार टेस्ट करने के लिए आ जाए, मतलब 25,000 के आसपास आ जाए, ऐसा दिख रहा है। क्योंकि जब जिस जब भी इस तरह का कैंडल बनता है ना, नॉर्मली मार्केट में एक मूव आता है, ठीक है, जिस तरह से मूव हो एक मूव आता है, हो सकता है थोड़ा सा ऐसा करके ऐसा मूव आए, लेकिन इन जनरल मार्केट में मूव आता है जब भी इस तरह का कैंडल बनता है। अब हम देख लेना, देखो यहाँ पर भी बना, ये थोड़ा सा इस तरह नहीं बना, लेकिन इस तरह का देखो बना, जब एक मूव आया ना, बोला नीचे से थोड़ा सा ऊपर मूव आता है, एक, एक मूव आता है ये, ठीक है। देखो ऑलमोस्ट इस तरह का बनाया, मूव आया, इस तरह का बनाया फिर से मूव आया, देखो नीचे की तरफ इस तरह का कैंडल बनाने से नेक्स्ट वीक ऑलमोस्ट मूव आता है, देखो इस तरह का कैंडल बनाया ऑलमोस्ट मूव आया। तो ये एक जब भी मार्केट इस तरह का कैंडल बनाता है, चाहे डेली में हो या फिर वीकली में हो, नेक्स्ट डे थोड़ा सा मूव आने का चांसेस होता है मार्केट में, क्योंकि एक, एक वॉलेटिलिटी दर्शा, दर्शाता है ये एक कैंडल। तो नेक्स्ट वीक इसलिए या फिर उसका नेक्स्ट कैंडल नॉर्मली मूव आता है मार्केट में। तो डेली में भी देखो सिंपल दिख रहा है कि रेंज है, ऊपर साइड का ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, ऊपर साइड ब्रेक करके यहाँ पर बहुत सारा गैप्स है, तो गैप्स ये देखो स्ट्रॉन्ग गैप्स है, फिर से याद रखना ये सब स्ट्रॉन्ग गैप्स हो सकता है यहाँ से एक सेलिंग आए, देन ये यहाँ पर भी एक सेलिंग है, बहुत स्ट्रॉन्ग गैप्स हैं। मैंने आपको पहले ही कहा था कि गैप्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ये मार्केट तोड़ना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन वहाँ तक वो जा सकता है। ये भी एक है कि वहाँ तक अगर चला गया ना तो काम खत्म कर लेगा अपना, मेरा गैप मतलब फीलिंग मैंने कर दिया, अभी मैं गिर सकता हूँ नंबर अच्छे से एकदम, मतलब इत्मीनान से गिर सकता हूँ मैं अभी। तो अभी थर्टी मिनट्स में देखते हैं हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर भी सेम है, nifty bank nifty में कुछ खास नहीं है, देखो एकदम सिंपल है ये, ये वाला भी देखो, और यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो एक सिंपल आपको दिखने को मिलेगा। तो ये हो सकता है यहाँ से इसे ब्रेक करके फिर जाए, ऐसा हो सकता है, क्योंकि जब तक एक फेक आउट टाइप का मार्केट नहीं देगा ना, अगर मार्केट को मान लो ऊपर भी जाना है तो एक फेक आउट चाहिए, तभी मार्केट जल्दी जाएगा ऊपर। और अगर नॉर्मली अभी जाना शुरू किया तो हर जगह इसको रेजिस्टेंस मिलेगा। अभी ये वाला रेजिस्टेंस भी मार्केट रेस्पेक्ट करेगा, ये वाला रेजिस्टेंस ऐसे भी रेस्पेक्ट करेगा, लेकिन ये वाला यहाँ पर हो सकता है यहाँ पर जाके अच्छा सेलिंग आए। अगर जब शॉर्ट स्क्वीज होकर मार्केट मूव करेगा ना तो हो सकता है कि यहाँ पर जाके बस एक दो कैंडल ही बनाए फिर से मूव करे, फिर अल्टीमेट जो उसका गैप है वो फिल करके फिर मार्केट डाउन ट्रेंड में आए। जो ये वाला गैप है, ये वाला गैप फिल कर देन अल्टीमेटली डाउन ट्रेंड में आए, ऐसा बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है। तो इसलिए हम लोग को शॉर्ट स्क्वीज अगर होता है तभी हम लोग ज़्यादा इंटरेस्ट लेना है कि हाँ चलो ट्रैप करके मार्केट ऊपर जा रहा है, तब ज़्यादा इंपॉर्टेंट देना है और तब जब ज़्यादा मज़ा आएगा मार्केट में। सेम निफ्टी में भी इंट्राडे में पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में हम लोग देख रहे हैं कि निफ्टी में भी सेम है। अगर फ्लैट ओपन होगी इसको ब्रेक करोगे देन हम लोग का टारगेट थोड़ा या फिर ट्रेल कर सकते हैं हम लोग। और अगर फ्लैट ओपन होकर इस नीचे ब्रेक कर रहा है तो यहाँ तक का एक टारगेट बन सकता है, यहाँ तक का टारगेट बन सकता है सौ डेढ़ सौ पॉइंट का, सौ पॉइंट हार्डली टारगेट बन सकता है। और गैप गैप डाउन हो गया तो आप जस्ट कुछ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ तक का टारगेट है। हो सकता है ऊपर से जाके एक बार यहाँ तक आए, देन यहाँ तक आपको टारगेट बनेगा, देन उसके बाद आपको वेट एंड वॉच करना है, बुक करके बैठे रहना है कि देखना है कि नेक्स्ट कैसा मूव हो रहा है।
और अगर आ, क्या बहुत बड़ा गैप गैप अप हो गया देन आपको जैसे कहा था कि थोड़ा सा नीचे आए, देन अगर इस लेवल को टेस्ट करके, इस लेवल को टेस्ट करके देन फिर से जा रहा होगा, देन आप यहाँ बीच में एक बार बाई कर सकते हो, देन थोड़ा सा वेट करो, फिर से अगर इसको ब्रेक करोगे देन फिर और थोड़ा सा ऐड कर सकते हो, ऐसा करके आप कर सकते हो। क्योंकि मैं देखो मैं मेरा नेक्स्ट वीक में थोड़ा सा बुलिश हूँ बायस, लेकिन नीचे से अगर जाता है ना, मतलब ट्रैप करके अगर सबको बेरिश बना के जाता है देन मैं ज़्यादा उसमें बुलिश हूँ। और अगर ये नॉर्मल जाता है तो मैं अगर जैसे कि फ्लैट ओपन के ऊपर ही जा रहा है ये थोड़ा सा, देन मैं ज़्यादा मतलब मैं यहाँ तक मैं टारगेट रखूँगा। अगर वो शॉर्ट स्क्वीज करके जाता है देन मेरा टारगेट वहाँ तक रहेगा, जो आपको दिखाया ना एकदम वो वाला अल्टीमेट लेवल तक, ये वाला यहाँ तक मतलब ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास तक का मेरा टारगेट रहेगा। हाँ, मतलब शॉर्ट स्क्वीज होके जाएगा तो ऐसा मूव आने का चांसेस है, ठीक है। तो अभी मिड कैप निफ्टी देखते हैं मंडे के लिए। मिड कैप निफ्टी में देखो इंटरेस्टिंग क्या है, मिड कैप निफ्टी में अभी नेक्स्ट नेक्स्ट डे भी मतलब मुझे जो मंडे को सेम निफ्टी बैंक निफ्टी की तरह दिख रहा है। अगर फ्लैट ओपन होकर नीचे से आके जाता है देन मैं इंटरेस्टेड ज़्यादा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये जो ये जो जोन है ना, ये वाला जोन मुझे नहीं लगता ये मार्केट तोड़ेगा। ये वाला जोन जो है फोर फिफ्टी फाइव हंड्रेड के आसपास जो एक है, यहाँ पर हो सकता है सपोर्ट ले, यहाँ four hundred four fifty five hundred के आसपास एक सपोर्ट ले, ये वाला जोन है, यहाँ जल्दी टूटना नहीं चाहिए। और इसमें पैटर्न ज़्यादा अच्छा नहीं है, मतलब पैटर्न ज़्यादा ज़्यादा परफेक्ट नहीं दिख रहा है। लेकिन मुझे जो ये वाला जोन है, ये वाला जोन में मुझे थोड़ा सा डाउटफुल है, क्योंकि लग रहा है कि ये वाला जोन मार्केट मंडे के दिन रिस्पेक्ट करेगा। हो सकता है कि ये यहाँ तक आए फिर ये जाए देन क्लोजिंग दे दे इसके आसपास। लेकिन मुझे इसमें ज़्यादा एकदम हाइपर में बुलिश भी नहीं हो नेक्स्ट मंडे के लिए, और हाइपर बियरिश भी नहीं हो, मतलब मुझे एक, एक, एक थोड़ा सा रेंज दिख रहा है। देखो क्यों, यहाँ पर एक गैप है, ये वाला गैप भी पेंडिंग है, ठीक है, ऊपर भी गैप है और ऊपर रेजिस्टेंस भी, ये वाला एरिया रेजिस्टेंस हो गया क्योंकि यहाँ से शार्प सेलिंग आया था, तो ये भी तोड़ना थोड़ा सा मुश्किल होगा। और नीचे भी ये वाला जोन आके यहाँ से सपोर्ट मिलने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, तो हो सकता है मार्केट एक बार बीच में यहाँ से होके टेस्ट करके बीच में ही क्लोज कर जाए, ऐसा चांसेस है। देखो मैं आपको एक आ, सिंपल फंडा बताता हूँ। जब भी ना मार्केट में वॉलेटिलिटी होता है, मतलब विक्स अप होता है, जब भी विक्स अप होता है, मैं आपको विक्स का कैंडल दिखा देता हूँ, विक्स का एक बार चार्ट। जब भी विक्स अप होता है ना, मान लो कि यहाँ से जिस दिन विक्स अप हुआ है, ये वाला दिन यहाँ पर जिसने भी मान लो ऑप्शन सेल किया था, ठीक है, सबसे बेटर ऑप्शन क्या होता है पता है, एक, एक फ्री मनी टाइप का होता है। एक जैसे कि आपने इस इस एरिया पे जब भी विक्स बहुत हाई हुआ था, आप मान लो एक कॉल शॉर्ट कर दिया, ठीक है, कौन सा दिन था ये, मान लो कि Monday के दिन, 5 अगस्त के दिन आपने यहाँ पर कॉल शॉर्ट कर दिया, ठीक है, वहाँ पर कॉल शॉर्ट कर दिया, थोड़ा सा ओटीएम में भी आपको अच्छा खासा, निफ्टी में भी आपको डेढ़ सौ दो सौ रुपये का प्रीमियम आराम से मिल रहा था वीकली में, ठीक है, वीकली में निफ्टी में आपको डेढ़ सौ दो सौ रुपये का प्रीमियम मिल रहा था ओटीएम में। वो करने से ना आपको ये फ्री मनी, अगर मान लो कि आप, आप बोलो कि हाँ ऊपर नहीं गया इसलिए, अगर नहीं, अगर ऊपर जाता ना ये विक्स क्रैश करता, तब आपका प्रीमियम घटता ही घटता, ठीक है। तो विक्स जब क्रैश करेगा तो आपका प्रीमियम घटेगा। मार्केट थोड़ा सा साइडवेज चला गया, आपका विक्स क्रैश हो जाएगा, मार्केट थोड़ा साइडवेज हो गया, आपका प्रीमियम बहुत जल्दी गलेगा। तो वो एक लाइक वैसा होता है कि एक फ्री मनी टाइप का है। जब भी विक्स ज़्यादा होता है तो लोग क्या करते हैं, उसको सेल सेल करते हैं, मतलब ऑप्शन सेल करते हैं और ख़ास तौर पर कॉल सेल करते हैं। ये आपका ये 5 अगस्त के दिन है, यहाँ पर यहाँ का जो था प्रीमियम, ठीक है, यहाँ का जो प्रीमियम था, ये वाला जो गैप आने के बाद जो प्रीमियम हुआ, यहाँ पर जो था प्रीमियम ना, ये आपको लग रहा है कि यहाँ पर भी वो प्रीमियम है। आप मंथली में शॉर्ट किया होंगे ना, कि कोई मंथली में यहाँ पर शॉर्ट किए होंगे और मान लो इसका चौबीस हज़ार सात सौ का पी सी शॉर्ट किए होंगे, उसका प्रीमियम आधा से ज़्यादा कम हो गया होगा एकदम, आई कैन बेट, मतलब इतना ज़्यादा वो होता है। तो उन लोगों के लिए पास ना बहुत ज़्यादा स्कोप है। ये मार्केट को थोड़ा बढ़ाएगा, जो बड़े बड़े प्लेयर हो मार्केट बढ़ाएगा तो आपको लगेगा कि यार मार्केट तो बढ़ गया, हो सकता है और वो कॉल मतलब सेल करने के लिए बैठा रहो, या फिर उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हाथ तक अगर जाएगा भी उसका प्रीमियम खास कुछ नहीं बढ़ेगा, वो जो प्रीमियम में शॉर्ट किया वो बढ़ने वाला नहीं है। आप जाके प्रीमियम चार्ट से एक बार चेक कर लेना, twenty four thousand seven hundred के, मैंने देखा भी नहीं, मैं फिर भी बोल रहा हूँ यही होता है। जब भी मार्केट में वॉलेटिलिटी होता, होता है, लोग कॉल शॉर्ट करता है, वो एकदम हल्का सा फ्री मनी टाइप का है, आपको मिल, मिलने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। सौ डेढ़ सौ रुपये अगर आपको मिल गया फ्री में तो क्या चाहिए, प्रीमियम मतलब 25 का लॉट है तो ढाई तीन हज़ार मिल गया, और उन लोग का ढाई तीन हज़ार अगर एक लॉट में मिल रहा है उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है। वो लोग 3-4% के लिए काम करते हैं तो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, तो आपको अगर ये भी अप मूव आता है देन आप उसमें हो सकता है अप मूव आए देन वहाँ से सेलिंग आए, क्योंकि ये वाला जो गैप है, ये दो गैप बहुत इंपॉर्टेंट गैप है, ये बात याद रखना, ये गैप और ये गैप, ये देखो इवेंचुअली फिल होगा, अभी नहीं तो कभी तो फिल होगा, एक दो महीने में कभी तो फिल होगा। तो ये जितना जल्दी मेरे हिसाब जितना जल्दी फिल करके आए उतना बेटर है, उतना बेटर है, उतना वो एक स्विफ्ट मूव आ सकता है। और मार्केट में जो हल्ला चल रहा है अभी, जो आज एक मैंने ट्वीट भी देखा था हिंडनबर्ग से, देखो अभी बहुत लोग इसका मतलब बोलेंगे कि ये हिंडनबर्ग लाइक you know जो भी है, मतलब ये लोग इंडिया को बदनाम करना चाहते हैं, दिस एंड दैट.
हाँ, मतलब वो लोग नहीं मानेंगे। लेकिन सेम अगर मान लो कि वही हिंडनबर्ग अगर बोल दे कि सरकार बहुत अच्छा काम कर रहा है, तो बोले देखो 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 मतलब हम लोग का डंका बज रहा है। लाइक मैं किसी पार्टी वाइज नहीं बोल रहा, लेकिन ऐसा ही होता है, ऐसा ही हो रहा है। अगर वही हिंडनबर्ग अगर बोल दे कि इंडियन इकोनॉमी बहुत अच्छा कर रहा है तो बोलेगा लोग डंका बज रहा है। अगर ये हिंडनबर्ग अगर इंडियन इकोनॉमी के बारे में बुराई कर दे तो वो लोग बोलेगा कि ये हम लोग मानते ही नहीं, इस, इस चीज़ को हम लोग मानते ही नहीं। तो ये तो लाइक एक ऐसा टाइप का हो गया ना कि मतलब खुद के, खुद के लिए अगर अच्छा बोलेगा तभी मानूंगा, बुरा बोलेगा तो नहीं मानूंगा। हाँ, पास पड़ोस वाला आंटी अगर तारीफ़ किया तो सबको बोलूँगा, पड़ोस वाला अगर बदनाम किया तो पड़ोस वाला आंटी हरामी है, ऐसा टाइप का बात हो गया ना। तो ये है। लेकिन देखो अगर मुझसे कहो, मैं अभी से नहीं, मैं बहुत दिन से बोल रहा हूँ, इंडियन जो चल रहा है, इन, इन, मतलब इंडिया का जो इकोनॉमी अभी चल रहा है वो बहुत इसमें एक लाइक बहुत कुछ है इसमें, ठीक है। इसको आप चल, ऐसा मतलब ऐसा जज नहीं कर सकते हो कि लाइक ये बहुत अच्छा चल रहा है, अच्छा चल रहा है फॉर फ्यू पीपल, और अ, मतलब इसमें बहुत बड़ा एक, मैं एक, एक दिन बताऊंगा एक वीडियो में अच्छे से बताऊंगा कि क्या हो रहा है। तो इसलिए मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ अभी लाइक इंडियन इकोनॉमी में। हाँ, stock market भाग रहा है, भागने दो, जब तक भाग रहा है भागने दो, मलाई खाओ यार। हमें इतना मतलब हम इतना हम लोग को नहीं देखना, हम लोग को stock market लोग हैं। लेकिन अगर इन इकोनॉमी वाइज बात करोगे इंडिया का, तो इंडिया का इकोनॉमी कुछ खास नहीं है। मैं बस एक ही बोल रहा हूँ, कुछ खास नहीं है। जितना दिखा रहा है, अगर जितना लोग बोल रहे हैं, मतलब जितना दिखा रहा है न्यूज़ में, उसका टेन परसेंट भी नहीं है। मैं एकदम ये अच्छे से बोल रहा हूँ, टेन परसेंट भी नहीं है, ठीक है। इकोनॉमी जो लोग दिखा रहा है कि इकोनॉमी अच्छा है, ये सब अच्छा है, उसका टेन परसेंट भी नहीं है। और लाइक मुझे तो लगता है, मैं देखो मैं बेसिक इकोनॉमी जानता हूँ, बेसिक इकोनॉमी में मैं इतना बोल रहा हूँ कि वो लोग पता नहीं शायद इकोनॉमी क्लास किए होंगे कि नहीं किए होंगे, बट वो लोग शायद लोग बस गुमराह कर रहे हैं, ऐसा मुझे फील होता है। जो भी न्यूज़ चैनल में आके बक रहा है, जो भी जहाँ पे बक रहा है, मुझे ऐसा फील होता है। लेकिन मुझे तो लग रहा है कि टेन परसेंट भी जो लोग दिखाता है उसका टेन परसेंट भी इंडियन इकोनॉमी नहीं है। उसके पीछे लाइक जो हिडन चीज़ है वो कोई नहीं दिखा रहा है, हिडन बहुत कुछ है। तो मैं बस इतना ही बोल के मैं बोलूँगा कि इतना ही है, आप लोग इतना मत रखो कि इंडिया मतलब कभी गिर नहीं सकता, इंडिया कभी ऐसे नहीं हो सकता, नहीं हो सकता है, इंडिया बहुत अच्छे से बुरी तरह से गिर सकता है, बहुत कुछ वो आप लोग रखो माइंड में, बायस मत रहो कि इंडिया ग्रो करेगा ही और इंडिया की इकोनॉमी बहुत अच्छा है, वो बायस मत रहो, बस that's it. मैं यही इसीलिए मैं बोल रहा हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल्स में नहीं गया। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और अपना ख्याल रखना।